Hello dear students, तो अब हम next chapter start करते है, sound. Sound क्या होता है? हमें बता है, sound जो हम सुनते रहते हैं, sound, अभी birds की sound सुनते रहते हैं, अभी wickers के horns की वाद सुनते रहते हैं, वो क्या होता है? तो वो एक energy होती है, जो हमारे ears सक पहुंचती है. तो sound is the form of energy which produce sensation of hearing in our ears. ठीक है चलो, अब sound होती है, वो produce कैसे होती है? किन-किन bodies में से sound आती है? हर bodies में से तो sound नहीं आती है, यहां मेरे आसपरस काफी सारे bodies पढ़ी है, हर body में से sound नहीं आती है, कुछ bodies में से sound आती है. वो bodies क्या कर रही होती है, कुछ special कुछ काम कर रही होती है, हां, वो vibrate कर रही होती है, तो जो vibrating body है, वही sound produce करती है, तो sound is produced by the vibrating body अब vibrating body क्या होती है vibration क्या होता है तुमने देखा होगा example देखा होगा घरों में जो plates होती है plates को अगर हम hit करें तो वो vibration करने लग जाती है हिलने लग जाती है इस तरह से और vibration करती है तब ही उसमें से हमें sound भी सुनाई देती है और भी तुमने एक्जामपल्स दे देखे होगे हम fork होता है इस तरह से fork अगर हम इसको भी hit करें हमें इसमें से वा जाती है क्यों? क्योंकि ये vibrate कर रहा होता है ये वाला जो portion है कभी इस तरफ जाता है कभी इस तरफ इस तरफ इस तरफ तो ये vibration कर रहा होता है तो vibration body या vibrating body ही sound produce करती है अब vibration क्या होता है जैसे तुमने plate का example दिया था अब plate में हर चीज हमारी atom से बनी होती है atom, particles जो हमारे हर चीज हमारी atom से या particle से बनी होती है तो जैसे उसको hit किया तो उसके particles vibrate करने लगे किसके plate के particles vibrate क्या होता है यहाँ पर कोई particle में ले रहा हूँ vibration होती है vibration से पहले समझो oscillation क्या होता है oscillation मान लो कोई भी particle है कहीं भी है मान लो इस तरफ है यहाँ किसी के अंदर है इसके यहाँ जब भी तुम्हें example दिया जैसे plate का particle है कोई भी particle है कोई भी चीज़ है अगर वो oscillation कर रही है इसका क्या मतलब होता है कि यह कोई particle है अगर यह गया इस तरफ जाते जाते यहाँ रुख गया फिर वापिस आया वापिस जाते जाते इदर गया और इस तरफ जाकर रुख गया और फिर वापिस आया इस तरह से वो अपनी motion कर रहा है एक बार इस motion को क्या कहते है motion कहीं type की होती है अगर वो सिरा स्टेट लाइन में ही चलता रहता तो इसको बोलते है ट्रांसलेटरी मोशन अगर वो सर्कुलर पाथ में रोटेट करता रहता तो इसको बोलते है रोटेटरी मोशन तो लेकिन अगर ये इस तरह से जा रहा है कि एक बर इस extreme end को छूब कर आ रहा है फिर इस extreme end को फिर वापिस इस तरह की जो motion करता जा रहा है तो इसको बोलते है true and fro motion to and fro motion of a particle about its mean position mean position is called oscillatory motion तो इस तरह की motion को oscillatory motion कहते है और oscillatory motion अगर बहुत fast हो रही है काफी तेजी से oscillations हो रही है बहुत तेजी से oscillatory motion हो रही है तो उसी कोई हम vibratory motion कह रहते हैं और कहते हैं ये vibration हो रही है तो बस यही फरक होता है oscillation और vibration में तो अगर vibration कर रहा है ये particle तो ये sound produce करी रहा होगा वो बात अलग है हम उसको नोटिस कर पा रहे है या नहीं लेकिन अगर वो इस तरह की मोशन कर रहा है तो उसमें से साउंड परड्यूस हो ही रही होगी तो अब देखो अब वो साउंड हमारी एर्स का कैसे बोस्ती है जैसे किसी चीज़ को अभी बताया तो वे प्लेट को हिट किया वो वाइबरेशन करने लग गया उसके पार्टिकल वो वाइबरेशन वहाँ पर प्लेट और मेरे बीच में क्या चीज़ आ है एर है एर में भी तो पार्टिकल्स है ठीक है कोंसे पार्टिकल्स oxygen carbon dioxide यह सब particles है तो उस plate के particle वो टकराते है एर के particles से तो air के particle vibration शुरू कर देते हैं तो air के particles अगले particle से टकराते हैं वो vibration शुरू कर देते हैं तो इस तरीके से vibration हो होकर कोई particle हमारे ear में ear drum से आके टकराता है उसके बाद वो टकराता है वो sensation वो electrical signal में convert उता है ब्रेन तक पहुंच जाता है तो इस तरीके से कोई भी sound हमारे किसी भी body से vibrating body से हमारे ear तक पहुंचती है तो अगर sound आ रही है तो बीच में medium का हर particle vibrate करी रहा होगा तो medium क्या हता है यह जो air water है यह सारे medium होते है तो sound अगर हमें आ रही है किसी तो बीच में हर particle vibrate करी रहा होगा तो अब इसको यह समझो vibration यह कोई particle vibrate कर रहा है तो यहां से sound आ रही है यह मेरे तक पहुंचेगी sound तो इससे कुछ characteristic देखो characteristic को sound जैसे अब time period क्या होता है second frequency क्या होता है third amplitude क्या होता है देखो यह कोई particle vibrate कर रहा है तीक है अब वो अपनी mean position से दूर जाता जा रहा है example होते है 1 meter, 2 meter, 3 meter, 4 meter तो यहां से इस extreme end का distance इस mean position से suppose 4 meter है तो mean position से maximum वो कितना दूर आया पहले 1 meter आया, 2 meter, 3 meter, maximum कितना दूर आया, 4 meter तो यह इसी को बोलते है amplitude यहां से यहां तक यह amplitude तो the maximum displacement of the particle from the mean position is called amplitude और इसके unit क्या होते है, maximum displacement वर्ड यूस की है और displacement का unit क्या होता है, बोलो displacement का unit सोचो क्या होता है ऐसे unit of displacement is meter, तो इसका amplitude का भी unit होएगा, meter अगला देखो, time period क्या होता है अब object यहां से शुरू हुआ, एक पर इधर गया, इस extreme end को छूकर आया एक पर इस extreme end को फिर वापिस आया तो इसको बोलते है, एक cycle complete करना तो इसने यह एक cycle complete करी और एक cycle या एक oscillation या एक vibration complete करी तो एक oscillation या एक vibration या एक cycle complete करने में जो time लगा उसको उसी भी बोलते है, time period so time taken by the particle to complete one cycle is called time period और time का आसा unit क्या होता है पता है कुमें, बहुत बार हम numericals में भी यह उसकर चुके है यह आसा unit of time is second और frequency क्या होता है frequency का जो symbol होता है, होता है new and frequency is reciprocal of time period यह तो इसका formula हो गया अब frequency का unit क्या होगा time का unit होता है second तो frequency का हो गया per second लेकिन ऐसा ही system में हम बार बार per second नहीं लिखते इसकी जगा हम per second को replace कर देते हैं hertz से so hertz is a unit of the frequency frequency हमें क्या बताता है frequency हमें बताता है कि number of seconds completed इनने unit time unit मैं second लेतना हूँ अगर तो एक second में यह particle कितनी cycles complete कर रहा है माल लो मैंने time period निकाला कुछ भी given है time period उसके बाद example तुमें बताता हूँ कि जो time period है माल लो वो time period आ गया वो given है 0.05 seconds तो frequency कितनी है 1 by T तो frequency 1 by 0.05 कितना आगया उपर जाके 100 और divided by 5 और इसको कितना आगया 20 unit क्या तुमें बताए per second लिखने hertz लिखना तो frequency है hertz तो यह जो sound produce कर रहा है उसकी frequency है 20 hertz तो frequency हमें बताता है कि एक second में यह कितनी cycles complete कर रहा है तो यह एक second में ही 20 seconds 20 seconds complete कर रहा है तो अगर कोई और तेजी से vibration हो रहा है बहुत तेजी से vibration हो रही है तो उसकी frequency और जादा होएगी काफी तेजी से vibration हो रही है तो frequency और जादा होएगी तो हमारी जो हम जो उनसे human ear है उसकी जो range है वो कितनी frequency की sound सुन सकता है 20 hertz जैसे भी इस example में था कि particle अगर 20 hertz से vibration कर रहा है तो human ear सुन जाएगा 20 hertz मतर एक second में 20 बार cycles हो रही है उसके तो वो सुन लज जाएगा हमें ठीक उससे कम अगर frequency होएगी मलब काफी दीरे दीरे होएगी तो वो कान पर आकर टकड़ाएगा कान notice हमारा यह डर्म notice नहीं कर पाएगा तो वो audible range नहीं है हमें नहीं सुनाई देगी 20 hertz से ही सुनाई देगी 20 hertz से जादा होगी 30 hertz, 50 hertz, 100 hertz सब सुनाई देगी अगर frequency बहुत तेज हो गई 500 hertz मलब और तेजी से हो गया एक सेकिंड में ही 500 बार सैगी उसको प्लिट कर रहा है 5000 hertz और तेजी से हो गई और जादा अगर जाती जाए अगर हमारे 20,000 hertz की frequency वाला कोई particle या कोई sound अगर हमारे ear drum पे टकर आया है तो उसको भी सहलेगी हमारा ear drum लेकिन अगर इससे जादा frequency वाली sound है मलब जो particles आ रहे हैं वो मालब 21,000 hertz की frequency से वाइब्रेट करते करते आ रहे हैं तो इतनी तेजी से वाइब्रेट है एक सेकिंड में 21,000 फट अब तो वो signal सी सुन सकता है तो इस range को बोलते है audible या audible range ठीक है इससे कम वाले नहीं सुन सकता तो अगर less than 20 hertz की sound वाले signals होंगे तो उसको बोलते है infrasonic sound और अगर इससे भी ज़्यादा है किससे 20,000 hertz से ज़्यादा frequency की sound है तो उसको बोलते है ultrasonic sound ठीक है चलो अब कई वर इसमें numeric भी आते है इस चीज़ का graph भी बना होता है graph कैसे बना होता है यहाँ पर देखो इसकी displacement कितनी है अभी चलना ही नहीं शुरू हुआ O यह point है P दुबारा आया यहाँ पर तो O, P, Q तो इस point के दो नहीं होगे O, Q, कोई बात नहीं P, Q, R दुबारा यहाँ पर आ गया S तो कैसे शुरू होई थी उसकी motion O से P, Q, R, F तो displacement कितनी थी O point पर 0 थी ठीक है उसके बाद P point पर कितनी displacement होगी A maximum होगी A उसके बाद Q point पर दुबारा कितनी होगी वापिस अपनी जगा पर आ गया displacement होगी 0 फिर R point पर कितनी होगी अगर मैं इदर plus से लेग रहा हूँ displacement vector quantity है negative हो सकती है तो इस तरफ negative है उसके बाद particle वापिस S पर आ गया तो कितना displacement है अपनी mean position से 0 तो S point पर की displacement होगी 0 अब time period देखो total time है वो capital T time period यहाँ से इदर इदर से इदर और यहाँ से वापिस तो उस time period को भी मैं four parts में divide कर देता हूँ यहाँ time था 0 यहाँ time होगया T by 4 ठीक है इदर आकर होगया 2 T by 4 यह होगया 3 T by 4 और यह 4 T by 4 इसको यहाँ बना रहा हूँ है 0 और उसके बाद होगया T by 4 और यह उसके बाद 2 T by 4 जिसको चाहे T by 2 भी लिख दो उसके बाद 3 T by 4 और उसके बाद 4 T by 4 4 T by 4 को चाहे capital T भी लिख दो तो यह time period अब इसमें जो graph होता है वो इस तरह से graph होता है इस तरह displacement इस तरह टाइम तो यहाँ पर मैं 0 time इदर मैं बना रहा हूँ T by 4 यह equal division बना दिये इस तरह 2 T by 4 3 T by 4 और 4 T by 4 अब 0 पर कितना है? 0 T by 4 पर कितनी है? A, displacement A suppose यह A है तो यह minus ही होईगी यहाँ कोई point ले लेता हूँ minus A amplitude T by 4 पर है A 2 T by 4 पर 0 3 T by 4 पर minus A तो यहाँ पर आ जाएगा इस time को मैं थोड़ा इस तरह करके लिख देता हूँ यहाँ फिर यह ARO है इसको यहाँ पर time अच्छा 3 T by 4 पर कितनी है? minus A 4 T by 4 पर 0 तो जब इनको मिलाएंगे कैसे मिलाना है? straight line से नहीं मिलाना इसको curve shape में मिलाना है तो जब curve shape में इनको मिलाया 2 T by 4 उसके बाद 3 T by 4 इस तरहा से यह point इधर नहीं है, इधर है यहाँ minus है और यह plus है तो यह graph है graph से भी कहीं पर question पूछे जाते है कि बताओ कि time period कितना है? तो यहाँ पर कुछ भी दिया होगा time period T की जगा किसी form में दिया होगा मालनों यह 0.5 second लिखा हो यह 1 second लिखा हो तो time period कितना होगा? 2 second frequency कितनी होगी? 1 by 2 hertz यहाँ minus equal to 1 by 2 amplitude कितना होगा? यहाँ एक ही जगा कुछ भी लिखा हो मालनो 10 centimeter लिखा हो तो meter में कर देना 10 by 100 meter तो इस तरह से तुमारे questions भी आ जागे है अब ग्राफ से भी बदा लग जाता है कि किसकी frequency जाता है या किसका amplitude जाता है amplitude तुम्हें बदा लग जाएगा देखो यहाँ पर दोनों के time period सेम है माल लो same time period ऐसा और लेकिन इसका जो amplitude है यह वाली जो sound है यह किसी और person ने छोड़ी होगी sound यह किसी और person ने तो उसका इस तरह से graph आया मतलब उसका amplitude जादा है यहाँ displacement time लिख देना इसका amplitude जादा है इसका amplitude कम है तो उसकी sound जो produce होई तो जो medium के particle है mean position से ज़्यादा ज़्यादा दूर तक जा रही है ज़्यादा है maximum displacement इसका amplitude तो graph से भी बता लग रहा है कि amplitude इसका ज़्यादा है और इसका amplitude कम है और frequency का कैसे बता लगता है frequency में अगर दो graph से है दो sounds निकली frequency होती है number of seconds completed in unit time in one second मालो यहाँ तक यह time axis है यहाँ से यहाँ तक one second है तो यहाँ number of seconds हितनी complete हो रही है यह एक सेकिल है तो number of seconds और यहाँ पर देखो यह एक सेकिंड है यहाँ पर यह दो graph है तुम्हें पुछे जाए time period बताओ सब कुछ बताओ यह सब चीज़े बता रही है तुमें तो time period तो तुम यहाँ से बता दोगे कि यहाँ से एक cycle complete होने में कितना time लगा time period यहाँ भी एक cycle में time period वैसे graph से पता लगके यह भी पता लग जाता है देखने से की frequency किसकी कम है यह ज़्याद है कितनी है वो तो time period निकालके one by t से पता लग जाएगा यह कम ही है ज़्याद है जैसे यहाँ देखती पता लग गया इसका amplitude ज़्याद है यहाँ frequency किसकी ज़्याद है तो देखो माल लो यह एक second है time यह time period कुछ होगा zero point something कुछ होगा ऐसे करते करते ही एक second हो गया और frequency क्या होती है एक second में जितनी cycles complete होई तो कितनी cycles complete हो रही है one, two, three और यह इतने three point five तो किसकी frequency है three point five hertz इस sound कि यहाँ displacement time लिख लिए न इसकी frequency कितनी है one cycle और अगली क्याई one point five भी नहीं होई पूरी है तो one point two five one point two five hertz किसकी frequency ज़्याद है उपर वाले की तो देखे कैसे पतल लग रहा है कि जो graph इस तरह से भीड़ा भीड़ा बनाव गरा जिसमे cycles pass pass हो spacing कम हो वो वाला जो graph है देखते ही भीड़ा भीड़ा जो graph है पतल लग जेगा इसकी frequency ज़्याद है और इसकी frequency कम है और जो ऐसे उपर amplitude यह तो साफी पतल लग रहा है इसका amplitude ज़्याद है और इसका amplitude कम है अब कई बार पुछे जाता है कि pitch क्या होता है और second पुछे जाता है loudness क्या होता है अब pitch is related to frequency and loudness is related to amplitude क्या मतलब related pitch का मतलब है कि अगर किसी sound की frequency ज़्याद है तो कहेंगे कि हाँ इसकी pitch ज़्याद है जैसे pitch is the shrinkness in this sound shrinkness का मतलब जैसे coil की वाज होती है काफी तिक्षी वाज होती है तो तिक्षी वाज का मतलब उसकी जो वाज निकलती है जो medium के particles vibrate कर रहे होती है वो बहुत तेजी से कर रहे होती है vibration उसकी जो frequency होती है काफी ज़्यादा होती है तो उसकी voice में shrinkness ज़्यादा है जैसे तुम्हें एक्जामपल दिया अब अब पुछे जाए कोईल और हुमन दोनों की साउंड में से किसकी साउंड की पिछ जादा होती है तो तुम कहे तो कोईल की अब लाउडनेस क्या होता है लाउडनेस इस लेटी टू अम्पलिचूड किसी भी साउंड में का अगर साउंड निकली उसमें जो पार्टिकल्स वाइबरेट कर रहे हैं उनका अम्पलिचूड जादा है तो कहेंगे हाँ ये साउंड लाउड है मालो दो साउंड निकली एक मालो मैंने वाज निकाली एक लोएन निकाली है तो उसने साउंड निकाली मैंने मीडियम के पार्टिकल्स जो एर है वाइबरेट करने लगे मेरी साउंड से जो मीडियम के पार्टिकल्स है वो मीन पोजिशन से बहुत दूर तक नहीं जा रही है थोड़ी मैं अम्प्लिचूट कम है और जो लोएंड निकाली उससे जो मीडियम के पार्टिकल्स है वो मीन पोजिशन से काफी दूर तक डिस्प्लेस हो रही है जो लोएंड की साउंड है जिस साउंड का इम्प्लिचूट ज्यादा होगा वो लाउड louड ने देगी हमें दो sounds निकली है तो तुम कहा दोगी इसकी frequency जाद है तो इस वाली sound की पिछ जाद है इस वाली sound की पिछ कम है लेकिन अगर पुछा जाए इन दोनों में से चलो इधर आओ एक बार इन दोनों में से कौनसी sound loud है और कौनसी कम loud है तो कहे दो कि इसका amplitude जाद है तो ये जादा loud है और ये कम loud है अच्छा अब इन दोनों में से पुछा जाए loud कौनसी जाद है पिछ तो ठीक है loudness बताओ कि इसकी जाद है तो amplitude देखेंगे तो amplitude दोनों का same है अगर इसको बिल्गुल perfect तरीक के से बनाओ मैं तो देख रहा है time period दोनों का same है यहाँ पे भी इसने एक cycle complete करने में time उतना ही लगा है यहाँ भी उतना ही लगा है तो frequency is equal to 1 by T तो दोनों की frequency same ही आईगी अगर इसकी frequency new 3 है इसकी new 4 है तो यहाँ दोनों same ही आईगी new 3 is equal to new 4 तो क्या बता रहा है यह दोनों sounds की pitch same है तो इस तरह से हमें sound के बारे में काफी कुछ पता लगा होगा तो class आज के लिए इतना काफी है इससे आगे कम करेंगे next lecture Thank you class